कि नमस्कार दोस्तो दिना możको दोस्तो ऑप सभी का स्वागत करता हूँ आपके इस एफनी चैनल ही यूट्यूब कलासेज़ में स्वागत करता हूँ चलिए दोस्तो आज का सेशन हम सुरू करेंगे मझे 10 सेसन होगा आज का आज की जो हमारी कलास होगी दोस्तो आज वनली केवल जो मैंने चेप्टर सुरुवात किया है कलास 10 का मैत निर्दे साइम जेमती जो दसवा कोशन आज आपका होगा वो प्रसनावली 7.2 से आखरी कोशन होगा मैं उस कोशन को आज आपको क्लियर कराऊंगा दोस्तो सेशन को शुरू करने से पहले मैं सभी लोग से रिक्वेश्ट करता हों कि आप सभी अपने भायू, यार दोस्त को जोड़िए और उसके बाद सभी लोग वीडियो को सेयर करिये ज्यादा ज्यादा लोग को सेयर करिये ताकि जतने भी वीडियो यहां से डाली जाये आप लोग को अच्छे से परवाइट हो जाए तो चलिए दोस्तों मैं शुरुबात करता हूँ दोस्तों वीडियो पर पूरी तरह से बने रहना आपको मज़ा आएगा एक सांदार वीडियो होगी एक मज़ेदार वीडियो होगी दोस्तों अगर आप लोग इस कलास को मिस करे तो चलिए दोस्तों सुरुवात करते हैं आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सक्स्राइब करिए और वेल आइकन की घंटी को दबाईए एक छोटा सा फ्यारा सा कमेंट लिख दीजिए अगर कोई प्रॉब्लम हो तो चलिए हम सेशन को सुरुवात करते हैं मज़ा आएगा तो चलिए देख लेते हैं देखिए हमारा कोईशन कहहरा है दसवा कोईशन होगा ये कहहरा कि एक सम चतुर भूज का 6 तरफल घ्याद कीजिए जिनके सीड से इसी करम में तीन कामा जीरो, चार कामा जीरो, माइनस एक कामा चार और माइनस दो कामा माइनस एक है तो सबसे पहले आपको दोस्तों ये पता होना चाहिए कि जो समानतर चतुरभूज होते हैं उनका जो छेतरफल होता है वो क्या होता है ये जो सम्चतुर्भूज होते हैं ये जो कहा जाए कि सम्चतुर्भूज जो होते हैं आपको उनके जो छेटफल होते हैं इनके विकणवत के लंबाई के इनके विकणवत के गुनंदफल के क्या होता है बराबर होता है तो चलिए हम इसको सुरुवात करेंगे हल्व कैसे लि बिंदू, सीर्ट से बिंदू, आपके जो होगे, बिंदू A, A आपका क्या होगा, 3 कामा 0, बिंदू B, 4 कामा 0, सुरी 5, बिंदू C, आपका होगा, बिंदू C जो होगा, ओ, माइनस एक कामा क्या होगा दोस्तों, 4 होगा, और कहा जाए, बिंदू जो D होगा, ओ, माइनस दो क माम माइनस क्या होंगे चार क्लियर तो सम्चतुर्भूजे ABCD के सीड़ से हैं ठीक है यह इतना आपको ध्यान रखना होगा तो इसके जो विकनवत होंगे ओ क्या होंगे देखे विकनवत इसके अगर बात करें A और क्या होगा C होगा और B और क्या होगा D होगा मैं अगर यहां से बात करूँ, figure की तो इस तरह से देख लेते हैं, यहां देखे, यह आपका figure बनेगा, एक जो सम्चतरभुज बनेगा, इस तरह से बनेगा, ठीके, देखे, A बिंदु होगा, यह B बिंदु होगा, यह C बिंदु होगा, यह क्या होगा, D बिंदु होगा, अ माइनस एक कामा चार है और बिन दो D की बात करें तो माइनस दो कामा माइनस क्या होगे एक इनके जो विकणवत होंगे इस तरह से बात करें ये इनके विकणवत होंगे A और क्या होंगे C होंगे उसके बात फिर और आपका विकणवत क्या बनेगा D और क्या बनेगा A तो इस कि दूरी निकाल लेंगे तो चलिए हम इसका लगाते हैं यहां लिखेंगे इधर देख लेते तो A का जो बिंद निर्दे सांग है वो आपका क्या है दर देख लेते हैं A का जो बिंद निर्दे सांग है वो आपका क्या है तीन कामा जीरो बिंद C का जो निर्दे सांग है माइनस एक कामा क्या दिया है चार माइनस एक कामा किता दिया है चार ये देखें बिंद C बात करे यहां से यह x1 है, यह y1 है, यह x2 है, यह y2 है, clear, आप देख लेते हैं, दूरी का सूत्र होता है, under root क्या होता है, x1 minus x2 का whole square, plus लगाएंगे y1 minus y2 का whole square, clear, आप देख लेते हैं, यहां से x1, x1 कमान किता रखेंगे, 3, minus यहां है, और यहां पर minus सूत्र में, यह minus minus क्या हो जाएगा, 1 का square, plus लगाएंगे, फिर देखे, y1, y1 कमान 0, minus 4 का square करेंगे, अब इस तरह से यह हो जाएगा, 3 एक किता हो जाएगा, 4 का square करेंगे, पलस, यहां देखे, इसको भी घटाएंगे, तो minus 4 का square ही बचेगा, ठीके, अब इस तरह से देख लेते हैं, यहां पर, 4 वर्ग भी 16, तो इस तरह से 16, 16 किता हो जाएगा, 32, तो दोस्तों, यहां से आपने देखा, यह 32 निकला, तो अगर 32 का हम वर्गमूल निकाले, तो इसका वर्गमूल निकलेगा, 4, 4, 16, दूनी क्या होता है, 32, तो इस तरह लिख सकते हो, इसको, 4 रूड में, 2 मात्रक, यहा प्रक, यहां से निकलना है, तो इसके बाद हम चतुरभूज A, B, C का क्या करेंगे, छेत्रफल निकालेंगे, तो चलिए हम यहां से देख लेते हैं, थीके, तो थोड़ा इसको आप जल्दी से नोड कर लेते हैं, मैं इसके आगे थोड़ा से बता रहा हूं, थीके? तो चलिए दोस्तों इसको नोट कर लिए होंगे मैं थोड़ा से यहां मिटा दे रहा हूँ ताकि आपको समझना आ गया होगा यह चितर भी आप नोट कर लिए हैं ठीके मैं इधर मिटा देता हूँ तो देख लेते हैं यहां से से बात कर लें देखे तो यहां लिखेंगे बीकाणे बीकाणे बीक के बीचे की दूरी ठीके बिंदू बी आपा दे रहा है बिंदू बी दे रहा है चार कामा पांच दे रहा है और बिंदू डी की बात करें तो माइनस दो कामा माइनस किता है एक यह देखे, x1, y1, x2, y2 तो दूरी का जो सूत्र होता है, under root, x1 x1 कमान किता रखेंगे? 4 यहाँ minus, x2, यह minus है तो minus minus क्या हो जाएगा? plus 2 का square हो जाएगा plus लगाएंगे y1 कमान 5, यह minus, यह minus plus हो जाएगा 1 का square यह देखे, यहाँ पर लिखेंगे 4 दो कितना? 6 कई square plus यह 4 कितना, 5 यह 6 कई square ठीके भई? आप देखें, यहाँ से 6 कवर के 36, clear? 6 कवर के 36, प्लस फिर 6 कवर कितना होता? 36 तो 36, 36 क्या हो जाएगा? 72 हो जाएगा, यहाँ 72 अगर 72 कवर्गमूल की बात करें तो इस तरह से आजाएगा आपका यह देखी, कामा कर देते हैं बिंदू BD BD का जो मान निकल के आजाएगा ओ 6 रूड कितना निकल जाएगा? 2 मातरक निकल के आजाएगा तो आप देखी, इस तरह से आपने निकाल लिया बिंदू AC के बीच की दूरी और बिंदू BD के बीच की दूरी आपने क्या किया? निकाल लिया अब हमें चाहिए क्या ची? चतुरभूज ABC का छेतरफल चाहिए तो चतुरभूज ABCD का जो छेतरफल होता है ओ हमारा सूत्रे क्या होता है? तो चलिए आप इसको वी नोट कर लेते हैं जल्दी से तो मैं थोड़ा इसको मिटा करके आपको वहाँ से आगे बताता हूं तो चलिए आप लोग ने इसको नोट कर लिया होगा मैं यहाँ से आगे आपको बता रहा हूँ ठीक है इसको मिटा देता हूँ देखें भई तो मैं आपसे यही कहूँगा आप लोग इस वीडियो पर आए हैं तो आप लोग अच्छे से पढ़िए आप लोग को मज़ा आएगा पूरी तरह से कबर कराएंगे हम मैद को आपको कहीं अधर चीज भी भटकने की जरूरत नहीं है अगर आप लोग को समझ में आ रहा है तो आप लोग जुडिये और जड़ी ज्यादा हो सके तो इसको क्या करिए देखी तो चलिए हम शुरूआट करते हैं इसका आगे यहाँ लिखेंगे FROM सम चतुर भूजे, सम चतुर भूजे, सम चतुर भूजे, सम चतुर भूजे, A, B, C, D का छेत्र फल बराबर, यहां से लिख देते ही, एक बटा, दो, गुणे, बिकर्णों का गुणन फल, बिकर्णों की लंबाई का गुणन फल, ठीके, गुणन फल, तो यह दोस्तों इसका सूत्र होता है, तो चलिए, यहां से देख लेते ही, देखे, यहां, तो एक बटा, दो लिखेंगे, गुणे, आप देखे, पहला जो पिकर्ण था, A, O, C, जो था, वो चार रूट की ताया, दो आया, गुणे, फिर दूसरा जो आया, वो की ताया, छे रूट की ताया, दो आया, किलियर, आप देख लेते ही, यहां से, तो यहां लिखेंगे, एक बटा, दो गुणे, देखे, यह चार छांग किता हुआ, चोवज, चोवज यहां लिखते हैं, अब गुणे, रूटदू, रूटदू, गुणा किता हो जाएगा, दो हो जाएगा, इस तरह से भी आप कर सकते ही, यहां से आपका जो मान निकला और किता निकला 24 अब आपको यह पता होगा कि जो छेटफ़ल आता है और किसमें आता है वरगे इकाई में ठीक है भई इस तरह से दोस्तों आपका यहां से यह क्या आ गया एंसवर आ गया तो यह दस्वा कोशन था आपने देख लिया एकदम सर इनके आपको बता कि विकर्णवत के लंबाई के गुरंदफल के क्या होते बराबर होते हैं तो आप इस तरह से इसको नोट कर लीजिए और इसको रिवाइज भी कर लीजिए मैं नेश्टे दूसरे वीडियो में आपसे मिलता हूं अगले क्लास में मिलता हूं आपको प्रस अज़ आप कहिंग रिवाद में हाल आपको लीजिए और लीजिए